इस वीडियो में हम डिसकर्स करेंगे प्लानिंग क्या होता है ठीक है प्लानिंग is always the first process of management हमारे पूरे management की सबसे पहली process क्या होती सबसे पहली process क्या है planning है इन्होंनों बोला planning refers to deciding in advance हम क्या करते कोई भी for example अगर आपको एक birthday party करने है ठीक है तो पहले हम प्लान बनाते हैं भाई कब करनी है किस जगे करेंगे किन-किन लोगों को बुलाएंगे कौन-कौन हमारे best friend है उनको include करेंगे किन को नहीं बुलाएंगे भाई हटाओ तो यह सबसे पहले जो हम डिसीजन लेते हैं या डिसाइड करते हैं एडवांस में that is called planning planning में क्या क्या आता है what to do क्या करना है how to do कैसे करना है when to do कब करना है and who is going to do it कौन ऐसा काम करेगा ठीक है अब देखिए planning प्रिजिस ग्याप between where we stand today and where we want to reach planning क्या है management में help करता है उसमें कि हमारा जो gap filling करते है जैसे आज हम जहां खड़ें for example अगर मैं हूं Mr. A हमने decide करा है कि हमें एक organization खोलेंगे तो फिर कैस सारा मैंने decide करा और यह organization हमारी cloth की होगी cloth manufacturing का होगा तेर उसके बाद में हमें ऐसे काम करना और हमारा main target जो main goal होगा अचीव करना तो planning ने करना planning हमारे gap को फिल करता है यहां से start करेंगे और जो हमारा main aim है उसको achieve कर लेंगे that is called planning नोट के लिखा है planning is the base of management process मतलब क्या है basic मतलब अगर हम बोले कि management process की जो नीव होती है वो क्या होती है management process की नीव होती है planning okay student अगर आपको doubt है आप comment section में पूच सकते है thanks for watching do subscribe for more content stay tuned stay in touch thank you